मेरी प्यारी भाईयों और बहनों जो इस प्रोग्राम को दीख रही है मैं आपका धन्यवाद रहता हूँ कि आप निरंतर इन प्रोग्राम को देखते आ रही है आप आशिशित है मैं आपको बताना चाहता हूँ जिस पल आप रभुयेश मसी पर विश्वास करते है तो आप कितनी आशिशें प्राप्त करते हैं हम नहीं जानते हैं शायर हम इस बात को समझ भी न पाए और शीव परमेश्वर ने हमें ये पवित्रा आत्मा दिया है पहला कुरंथियों अध्याज 2 बचन बारा कहता है परन्तु हमने संसार की आत्मा नहीं परन्तु वह आत्मा पाया है जो परमेश्वर की ओर से है कि हम उन बातों को जाने जो परमेश्वर ने हमें दिया है हमने संसार से आत्मा नहीं पाया है लेकिन हमने परमेश्वर से आत्मा पाया है वो तो पवित्रा आत्मा है परमेश्वर ने हमें ये पवित्रा आत्मा क्यों दिया है कि हम उन बातों को जाने जो परमेश्वन ने हमें मुफ्त में दिया है वो सारी बातें जो परमेश्वन ने हमें दी है जब हम ईश्व मसी पर विश्वास करते हैं मैं उन में से कुछ के बारे में कहना चाहूंगा आप सारी बातों को लिख ले परमेशड के वच्चन से उस मनम कीजिए यह सब कुछ आपका होगा मेरे प्यारे लोगों बाइबल कहती है जब आप प्रभु ईशु पर विश्वास करती है यह नाध्या एक वच्चन बारह और तेरह कहता है वो कहता है जितनों ने उस पर विश्वास किया और उसे स्वीकार किया है परमेश्वर ने उने सामर दी है कि वो परमेश्वर की संतान हो जाएं यह तो वे ना तु लहू से और ना शरीर की इच्छा से ना शरीर की इच्छा से जन्मे परंतु परमेश्व से उत्पन हुई है इसका मतलद जब हम येश्व मसी पर विश्वास होते हैं जब हम प्रभू येश्व मसी को स्रीका करते हैं पवितरात्म आपसे कहता है कि आप परमेश्वर से जन्मी है, परमेश्वर आपका पिता है, आप उसकी संतान है, परमेश्वर राजाओं का राजा है, और आप राजा है, आप एक राज घराने में पैदा हुए है, आप परमेश्वर के पुत्र है, कि आप ये जानते हैं, जब आप विश्वास करते हैं आप सामान्य व्यक्ति नहीं हैं, आप परमेश्वर के पूत्र हो जाते हैं, आप परमेश्वर से जन्म लेते हैं, जब आप रभी एश्वर पर विश्वास करते हैं, आप बस यही तो हैं, आप यही तो हैं, आप गरीब नहीं हैं, आप राज घराने के हैं, राज की व्यक्त बाइबिल कहती है, पहला यह नाध है, पांच वचन चार, यह इस तरह से कहता है, आए इसे सुनते है, और यह कहता है, जो भी परमेश्व से जन्मा है, वो संसार पर जय पाता है, आप संसार पर जय पाने वाली है, जब आप रभुईश्व पर विश्वास करते हैं, तो आप संसार पर जय पाने वाली रखते होते हैं, परमेश्वर ने आपको यही बजिया है, संसार आप पर जय नहीं पाएगा, आप संसार पर जय पाएगे, संसार की सारी परिस्तियों को बाए और आप उस पर जयर पाएंगे आप राज्य करेंगे और संसार को आपको सुनना होगा नंबर दो है कि आप जयवन थे कि आप ये जानते हैं संसार पर जयर पाएंगे आप ये ये जीर मसूह कि नाम में इसका उपयोग करते चले जाएं चलिए उधारण के लिए आपको बता है यहोशु वहा पर एक वेक्टी था एक दिन उसने सूरज से कहा और उसने चा नसे कहा उसने कहा सूरज वहीं पर रुग जा तो वो वहीं पर रुख गया, यह बाइबल नहीं है, और हम भी यह कर सकती है, यह सामर्थ हमारे लिए उपलब हुआ है, ईशु ने यह हमें दिखाया है, जब वो नाव में यात्रा कर रहा था, बहाँ पर बड़ा तूफान आया, सारे जो चेले से वो दर गए, और बहुत सी लहरे उठने लगी, ईशु ने खड़े उठता है, और उसने हवा को कहा कि तुम शान्त हो जा, चुप हो जाओ, और तुरंट तुन्होंने आग्या माल, और जील शान्त हो गई, मेरे प्यारे लोगों, आप जैवन से, और निश्ची हम इसे कहते जाए, एक सूसमाचा समाम आचानक बारिश आए, अमने कहा हम बारिश, रुमजा, इस जगह से हट जा, वो चली गई, और चारों तरफ बारिश हो रही थी, हर जगह बारिश हो रही थी, लेकिन इस मैदान में कोई बारिश नहीं हो रही थी, परमेश्वर ने ये सामर्थ हमारे मुह में रखी है, मेर नमबर तीन, बाइबल कहती है, पहला यहना अध्या तीन, वचन नौ कहता है, यह इस तरह से कहता है, जो कोई परमेश्वर से जन्मा है, वो पाप नहीं करता, क्योंकि उसका अभीज उसमें बना रहता है, और वो पाप कर ही नहीं सकता, क्योंकि परमेश्वर से जन्मा है, मेरे प्यारे भारों और वैनों, प्रभु येश्व मसी पर विश्वास किसे, जब आप प्रभु येश्व मसी को स्वीकार करते हैं, बाइबल कहती है, आप आप नहीं कर सकते, क्योंकि परमेश्वर का बीज आप में है, आपके अंदर परमेश्वर का बीज है, पाप नही पहले तो पाप, पाप हटा दिया गया, और अभी परमेशर का बीज वहाँ पर है, धार्मिक्ता वहाँ पर है, पवित्रता वहाँ पर है, सिध्धता वहाँ पर है, आप पाप नहीं कर सकते, आपके पास धार्मिक्ता का जीवन है, विजे धार्मिक्ता का जीवन है, शैतान आ जब आप रभी इशु पर विश्वास करते हैं, 2nd Peter 1.3 2nd Peter 1.3 As His divine power has given to us all things that pertains to life and Godliness through the knowledge of Him who was called by glory and virtue. जिवन और भक्ति से संबन्द रखता है, हमें उसी के पहचान के द्वारा दिया है, जिसने हमें अपनी ही महिमा के और सद्गुन के अनुसार बुलाया है, जिनके द्वारा उसने हमें बहुमुले और बहुत बड़ी प्रतिज्ञाएं दी हैं, इस तरह समचन जबना है, देखिए ये आलोग के एक इश्वरी सामर्थ हमें दी गई है, ये तो जीवन और सुभग्ति से संबन्द सारी बाते हमें दी गई है, जीवन से संबन्द सारी बाते हैं आपको पहले से दे दी गई है, परमेश्वन ने ये पहले ही आपको दे दी है जब आप ईश्व पर विश्वात करते हैं ईश्व को स्विकार करते हैं तो जीवन और सुभक्ति से संबंदित सारी बातें आपको दे दी जाती है ये ऐसा नहीं कि वो आपको देगा नहीं ये पहले से दे दिया गया है आपको क्या कर दो बस प्रभु का धन्यवाद देश से ले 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 और उसका उपयोग करे हमारे जीवन के लिए जो कुछ भी चाहिए सब कुछ हर एक बात दे दी गई है आपको जो भी चाहिए यह पहले से दे दिया गया है अगली बात में बाइबल कहती है मेरे प्यारे लोगों Ephesians chapter 1 वचन 3 कहता है यह कहता है Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ He has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ हमारे प्रभु येश्व मसी के परमेश और पिता का धनिवाद हो कि उसने हमें मसी में स्वर्गे स्तानों में सब प्रकार की आशीश दी है आशीश से आशीशित किया है क्या आप इसे जानते हैं मेरे प्यारे लोगों हमारे प्रभु येश्व मसी के परमेश और पिता का धनिवाद हो कि उसने हमें मसी में स्वर्गे स्तानों में सब प्रकार की आशीश दी है इस तरह से वचन कहता है सारी आशीश दी है स्वर्गे स्तानों में उसने में पहले आशीश दी किया है क्या आप ये जानते हैं क्या आप इस पर विश्वास करते हैं तो फिर आप जाकर ये सब कुछ क्यों मांगते रहें क्योंकि हम नहीं जानते हैं विश्वास भी नहीं करते हैं प्रभ येश्य मसीपर विश्वास कीजिए क्या आप येश्य मसीपर विश्वास करें Bible कहते हैं Colossians chapter 1 Colossians chapter 1 verse 12 and 13 वचन 12 and 13 Giving thanks to the Father who has qualified us to be partakers of the inheritance who has qualified us to be partakers of the inheritance in the saints He has delivered us from the power of darkness and conveyed us into the kingdom of the Son of His love Colossians chapter 1 and 12 says Colossians chapter 1 and 12 says Give thanks to God कि परमिश्वपिता को धन्यवाद करती रहो He has qualified us उसने हम इस योग निबनाया कि हम स्वर्ग में जा सकें कि हम स्वर्ग में प्रवेश कर सकें आप उसcenày योँग ने बनाये गए गए हैं परमेश्व ने आपको पहले योग scientifically ठहराया है जब आप इशू पर मिशपा कर सकें आप स्वर्ग में जाने की योग ये बन जाते हैं आपको परिक्षा और इन सारी बातों को लिखने की कोई जरूरत नहीं है और फिर आगे वो कहता है उसने हमें पहले से छुड़ा दिया है उसने हमें अंधकार की सामर्थ से छुड़ा दिया है जब आप ये शुक्त विश्पास करते हैं तो आप पहले से ये अंधकार की सामर्थ से चुटकारा पाचुकी हैं अभी आप अंधकार की सामर्थ में नहीं रही हैं अभी चुटकारी की सभा की कोई जरूरत ही नहीं है जब परमीश्वन ने आपको चुटकारा दिया है और अगर आप बैड कर छुटकारे के लुपवास परातना करती है, तो कहां से आपको छुटकारा पाना है, किस से पाना है, किस से आपको छुटकारा पाना है, आप तो पहले से छुटकारा पाए है, अंधकार की सामर से पहले छुटकारा पाए है, हमें ये विश्वास करना ह बाइबल कहती है उसने हमें लाया है, वहां से निकाल कर लाया है उसने अपने पूत्र येश मसी के राज्यम हमें ला लिया है उसने पहले ही हमें ला लिया है मेरे प्यारी भाईयों, मेरे प्यारी बहनों आप इस रात को जान ले कि आप स्वर्ग में जाने के लिए तयार हैं तो उसके लिए कोई भी लिखित परिक्षा लिए या इसी बात नहीं कि आपको परिक्षा लिखनी होगी परमेश्व ने आपको योग्य बनाया है कलवरी के क्रूस पर दाम चुकाने के द्वारा उसने आपको अंधकार की सामर्थ से पहले ही छुड़ा दिया है उसने आपको पहले ही अपने प्रिय पुत्र प्रभुईश मस्री के राज्य में ला लिया है पता नहीं कि आए संसार इस बात को जानता है या नहीं शायद ये बाइबल में होगी कहती है तो निश्चे ये आपको हिमत से कहना है हाँ मैं स्वर्ग में जाने के यूग गी हूँ अंधकार की सामर्थ तेरा इसके साथ में कोई भी संबन नहीं है ये शुमसी ने मैं ये छुटकार दिया है मैं उसके प्रियपुत्र प्रभुईश मसी के राज्य में हूँ मैं स्वर्गिय राज्य में हूँ मैं पहले ही वहाँ पर जा चुका हूँ जो चुका हूँ मैं वहाँ पर रखा गया हूँ मैं अभी प्रभु के राज्य में हूँ प्रभु के सूती को क्या आप इसे समझे नहीं? यह सब आख शीश है अहम यह स्चांगते हैं अगली बात Bible कहती है Revelation chapter 1 प्रकाशित वाक्या अध्या एक verse 5 and 6 वचन 5 और 6 कहता है and from Jesus Christ the faithful witness the firstborn from the dead and the ruler over the kings of the earth to Him who loved us and washed us from our sins in His own blood and He made us kings and priests to His God and Father to Him be glory and dominant forever and ever Amen मेरे प्यारे लोगों जब आप ईश्य मसी पर विश्वास करते हैं आप ईश्य मसी को स्वीकार करते हैं क्या आप जानते हैं कि आप एक राजा हैं? आप एक राजा हैं आप सामान्य नहीं हैं आप एक राजा हैं क्या आप ये जानते हैं? कहिए मैं एक राजा हूं मैं एक राजपदधारी याजक हूं कितनी आशी शेवाई? ये शु ने आपसे प्रेम किया है ये शु ने आपको पहले ही धो दिया है उसने अपने लहू से आपको धो दिया है आप ये शु मसी के लहू के द्वारा पूरी तरह से शुद्ध हो चुके हैं उसने आपको धो दिया है अपने लहू से आप बहुत ही शुद्र हैं आप पवित्र हैं क्या आप ये विश्वास करते हैं क्या आप ये जानते हैं जब आप ईश्यू पर विश्वास करते हैं तो ये सारी आशिशे हमारी हो जाती है मेरे प्यारे लोग बाइबल कहती है Luke 10.19 जब आप ईश्व मसी पर विश्वास करते हैं परमेश्वन ने हमें अधिकार दिया है परमेश्वन ने आपको अधिकार दिया है शत्रू की सारी सामट के ओपर उसने हमें अधिकार दिया है आप शत्रू की सारी सामट के ओपर में अधिकार को लिए हुए है वो आपको कहता है कि उससे आपको चल दे और वो कहता है कि सापों को और विच्छों को आप राउन दे आप अधिकार को लिए हुए है शत्रू की सारी सामट के ओपर में अभी कितने हैं, अभी कितने हो चुके हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच इसे हो, आप खुर इसे गिनिये, मेरे प्यारे लोग, आप सामान्य नहीं है, आप है, सबसे अधिकारी बैठी है, शत्रु के सारी सामर्ट पर आप अधिकारी है, पर मेश्वर ने यह हमें दिया है, प्रभु किसम के हुए हाललूया क्या आप ये जाना देगा ये सब कुछ बाइबल में है बाइबल कहती है मत्य अध्या 5 वचन 14 हमें तुम जगत की जूती हो ये डिगरी है जो परमेश्व ने हमें दी है ईश्व ने कहा तुम जगत की जूती हो कितने लोग कह सकते हैं मैं जगत की जूती हूँ ये एक डिगरी है ये तो एक डिगरी है जैसे लोग कहते हैं कि मैं एक दॉक्तर कोई कहता है मैं एक वकील हूँ मैं एक न्याधीश हूँ मैं एक साइन्टिस्ट हूँ परमेश्वर कहता है तुम जगत की जोती हो तो फिर हम क्यों नहीं कह सकते कि मैं जगत की जोती हूँ उसने कहा तुम जगत की जोती हो तो तुम जगत की जोती ही हो आप जहां भी जाएंगे तो अंधकार नहीं आ सकता वो तो उस जगह से भाग जाएगा शत्रू के सारे अंधकार के काम दूर भागेंगे आप जोती है, जगत की जोती है आप लोगों को जोती में लेकर आते हैं जो कोई भी आपके पास में आएगा अपने आप वो जोती में आते हैं जब आप सडकों पर चलते हैं आप गड़ों में नहीं गरेंगे, क्योंकि वहां पर जोती में आप उसे देख सकते हैं, आप कहीं जाते हैं, आप जाकर किसी से टकराएंगे नहीं, क्योंकि आप जोती हैं, ये कितनी महान आशिश है, क्या आपने इसके बारे में सुना, ये सब यहां पर है, ये शुमसी को स आमने बात नहीं बाइबल कहती है फिलिपिय अध्या 3.20 में कि आपकी नागरिक्ता तो वो इस पृत्वी की नहीं है आप इस पृत्वी के नहीं है बाइबल आगे कहती है आप जानते हैं आप कहां से आए हैं आप कौम है पहला पत्रस 2.9 कहता है जब आप रभुई ईशु पर विश्वास करते हैं देखे ये सारी डिगरी वहाँ पर लिखी गई है आप इससे पढ़िए पर तुम एक चुना हुआ वंश और राजपद धारी याजको का समाज और पवित्र लोग और परवेश्वर की नीज प्रजा हो इसलिए कि जिसने तुम्हें अंधकार में से अपनी अद्भुद जोती में बुलाया है उसके गुण प्रकट करो इस तरह से वचन यहाँ पर कहता है मेरी प्यारे लोगों कि आप ये जानते ही आप चुने हुए लोग हैं आप ऐसे नहीं कि जो बेकार हो आप तो चुने हुए वंश और परमेश्वर ने आपको चुना है और उसने आपके वंश को भी चुन लिया है तुम राजपदधारी हो आप पवित्र प्रजा हो परमेश्वर के विशेश लूग हो जो प्रभीश मसीपर विश्वास करते हैं वो तो अलपसंख्यक नहीं है वो कोई गरीब मनुष्य नहीं है वो ऐसे लोग लास का नहीं है वो तो राजपदधारी है वो तो पवित्र प्रजा है मेरे प्यारे लोग लोग क्यों कहते हैं ओ ये तो निचली जाती के लोग है ये तो निचले समाज के हैं, ये तो अलपसंख्यक है, नहीं नहीं, क्योंकि हम तो अपनी संख्या के कारण इन सारी बातों का ऐसे कहते जाते हैं, आप और परमेश्वर सबसे बड़ी सेना बन जाते हैं, आप अलपसंख्यक है नहीं पर सकते, निच्ची हम नहीं जानते हैं, और लेकिन फिर भी जो लोग कहते हैं, उस हम स्विकार करते हैं, आगे बाइबल कहती है कि जब प्रभू इश्वर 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 करते हैं, वचन 22 से आगे, और तुम स्रियों की पहाड की पास और जीविते पर मेश्वर की नगर स्वर्गी यरुशलेम की पास, और लाखु स्वर्दूतु और अनके टूर कौ रखुछ उस्वर्दूतू अर नहे की हैं, और यह कहता है लाखो स्वर्दूतों और उन पहलोठों की साधरन सभा और कलीसिया जिनके नाम स्वर्ग में वहां पर में लिखे हुए हैं और सिद्ध किये गए धर्मियों की आत्माओं और नई वाचा के मध्यस्त इश्व और छिड़काओं के उस लहू के पास आये हो जो कि लहू से उत्तम बाति कहता है इस तरह से वचन कहता है कि आप यह जानते मेरे दोस्तों आप कहां पर हैं जो आप यह मसी पर विश्वास कर से हैं आप परमेश्वर के नगर में आए हैं आप परमेश्वर के उस साधा सामाने सभा में आए हैं आप तो वहां पर लाखों ल पर दुस्तों के घीर में आई हैं, आप परमेश्वर के चर्च में आई हैं, आप सीयोन में आई हैं, अभी आप के वल इस जगह के नहीं रहें, आप सबसे उंची जगह पर आई हैं, आप स्वर्ग में आई हैं, आप वहां पर हैं, वहां पर उसका कोई अंत नहीं है, आप मर मेरे प्यारी लोगों, इसमें तो बहुत बहुत से बाति हैं, बहुत से बाति, रभु की सूती हो, आप विशेश हैं, आप सदा के लिए जीवित रहेंगे, आप अपने पिता परमेश्वर के पास में आए हैं, पवित्रा आत्मा की सामर्द के दवरा, इन सारी बातों में, प और मेश्वर ने आख़ों पवित्रा आत्मा दी हैं, आप प्रभु येश्व को धन्यवाद दे, प्रभु येश्व मेश्य को आप सिविकार कर collecting the people about the lord Jesus Christ, आप रभु येश्व मेश्व ने बारे में लोगों को बता लोपारे चिने जाए, हमेशा येश्व मेश्य के बार इस संसार की मुर्खता की बातों को मत सोचिए कुछ भी महान नहीं है जो आपकी पास में सब कुछ है आप येश्व मसी के बारे में सब बताते रहें आप उध्धार पाएंगे लोग उध्धार पाएंगे और आशिश पाएंगे आए प्रात्ना करते हैं स्वर्गी पिता मैं धनिवाद देना चाहता है येश्व मसी को देने के लिए प्रभू आपने हमें बहुत सी आशिशें दी है ये सारी प्यारी लोग जो प्रोग्राम को सुन रहे हैं उसके लिए धनिवाद देता है यह सारी आशिशे प्राप्त करने बाले कुछा है और वो इसे जानने वाले हो पिता इनकी समझ की आखों को खोल दे मेरे पिता पर मेश्वर मैं इन सभी को आशिश देता हूँ इस देश के सभी लोगों को मैं आशिश देता हूँ हर एक आँखें खुल जाए कि वो आपको देख पाए प्रभाए शत्रु की सारी सामत को मैं डाटता हूँ और अभी इस देश ते निकल जाने के आग्या देता हूँ मैं उसकी सारी सामत को यूश मसी के नाम में बेकार कर देता हूँ और ये लोग सदा सदा के लिए जीवित रहने वाले लोग को जाए येश मसी के ग्यान के द्वारा येश के नाम में आमें झाल झाल